हाई फ्रेंड्स डेलिकेसिस अन दा प्लेट में आपका स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूँ टेस्टी आलू को भी मतर की सूखी सबजी इसे आप टिफिन के लिए लंच या डिनर या पाटी में बनाए बहुत ही टेस्टी बनता है और सबसे खास बात काफी जल्दी बन कर तयार हो जाता है करीब 15 एमिनट में यह सबजी बन कर तयार हो जाती है तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं इस सबजी को बनाने के लिए कड़ाही में मैंने ले लिया है 5-6 बड़े चमज तेल उसमें डाल दिया है एक चोटा चमज जीरा जीरा थोड़ा भूनने के बार डाल दिया है मैंने तीन हरे मिर्च छोटे टुकडों में काटकर और 12-15 कड़ी पत्ते यहां पर मैंने दो मीडियम साइस का प्यास बारिक काटकर ले लिया था उसे डाल दिया है इसे सुनहरा होने तक भून लूँगी प्यास के साथ इसमें मैं डाल दूँगी एक तक चोटे टुकडों में काटकर इसे हलका सा भून ले फिर इसे के साथ मैं डाल दूँगी 200-500 फूल गोभी जिसे चोटे टुकडों में काटलिया है गोभी के साथ डाल दूँगी करीब 100 ग्राम हरी मतर इसे भी मिक्स कर ले और अब इन सारी सबजीयों को 2-3 मिनट के बहुत जरूरी होता है। और बीच बीच में इस इस तरह से चलाते रहें। फिर इसमें मैं डाल दूंगी तीन मिडियम साइज के टमाटर इस तरह से बारिक काट कर। इसे भी अच्छे से मिक्स करके बाकी सब्जियों के साथ भुने। और तब तक इसे पकाना है जब तक की तोड़े टमाटर यहा पर गल गया है तो अब इसमें मैं डाल दूँगी आधा छोटा चमच गरम मसाला, आधा छोटा चमच हल्दी पाउडर, तीन चोथाई चोटा चमच कश्मीडी लाल मिर्च पाउडर फिर इसमें डाल दूगी जीरा करीब एक चोथा ही चोटा चमच अब इसमें डाल दूगी नमक स्वाद अनुसार अब इन सारे मसालों को और नमक को अच्छे से मिक्स करके ढग कर इस सब्जी को करीब 5-7 मिनिट के लिए पकाए या जब तक कि सब्जी अच्छे से पक न जाए खास तोर पर आलू जिससे कि हमें पता चल जाता है कि सब्जी अच्छे से पक गई है तो यहाँ पर मसाले मिक्स हो गए है तो अब मैंने यहाँ पर यह धकन लगा दिया है बीज-बीज में धकन हटा कर अब सब्जीयों को च जलाते रहें ताकि तले में चिपके नहीं और चलाने से सबजी समान रूप से अच्छे से पक जाती है यह देखिए कितना मॉईस्टर् रिलीस हुआ है अलग हुआ हैं सबजी में यह नमक डालने तो यह देखिए सब्जी पक कर तयार हो गई है आलू से भी मैंने चेक कर लिया है आखिर में इस पर डाल देना है बारी कटा हुआ हरा धनिया सब्जी पकने के बाद करीब दो मिनिट इसे खुले पैन में पकाएं अच्छे से भून लें जिसे की सब्जी का अच्छा टेस्ट आएगा और धनिया का पूरा फ्लिवर सब्जी में अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो यहां पर हमारी आलू गोभी मटर की सूखी सब्जी बन कभी भी बना सकते हैं तो अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें बेल बटन दबाना न भूलें ताकि आपको आगे आने वाले सारे वीडियो उसका अपडेट मिलता रहेगा